So guys, finally OnePlus ने launch कर दिया है OnePlus 12R इंडिया के अंदर और यह आप हमारे हाथों में देख सकते हैं नया चमचमाता हुआ OnePlus 12R Pricing जो रखे है वो as usual जैसे OnePlus रखता है इसकी pricing है 39,999 जो starting variant है जहाँ पे आपको 8GB की रहा है 128GB की storage देखने को मिलेगी एक और variant है जहाँ पे आपको 6000 रुपय एक्स्ट्रा पे करना पड़ेगा उसके बाद इस phone की cost हो जागी 46,000 रुपीज उसमें आपको मिलेगा 16GB की RAM साथ में 256GB की storage अब यहाँ पे बात करते हैं कि क्या इस price point पे आपको ये phone खरीदना चाहिए या फिर नहीं तो ये वाला phone पिछले कुछ time से मैं use कर रहा हूँ तो आज के इस वीडियो में अपना genuine honest opinion दूँगा कि क्या ये phone आपके लिए बना है या फिर आपको दूसरे brands की तरफ जाना चाहिए और अगर आपको ये वीडियो पसंदारी भाई तो like कर दो और ऐसे वीडियो के लिए subscribe बटन दबा दो तो मज़ा ही आजाएगा तो जैसे ही आप box को open करेंगे यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सबसे पहले एक envelope और इसके अंदर आपको देखने को मिल जाएगा एक back cover जो कि हमने already phone पे नहीं लगाया हुआ है side में रखा हुआ है ये कुछ इस तरीका है transparent नहीं है ये तो ये काफी अच्छा है कि पीला नहीं पड़ेगा लेकिन transparent होता तो phone की design देखती है वो ज़्यादा better लगता है बाकि guys यहाँ पे कुछ आपको user manual देखने को मिल जाएंगे बाकि यहाँ पे OnePlus का एक sticker है जो कि है never settle और यहाँ पे आपको एक USB cable मिलेगी जो कि always इनकी red color में आती है तो USB type A to type C cable मिल जाएगी और साथ में भाई एक charger देखने को मिल जाएगा और यह जो charger है यह 100W का Superbook charger अब guys यहाँ पे बात करेंगे look and feel की तो आपको OnePlus 11R की याद ही नहीं दिलाता बिल्कुल सेम वही phone यह फील होता है क्योंकि design में OnePlus ने कोई भी change नहीं किया है अब guys अगर आप सोच रहें कि 40,000 रुपे में आपको OnePlus 12R मिल जाएगा तो जी हाँ आपको मिल जाएगा लेकिन यहाँ पे starting variant मिलेगा और starting variant के अंदर एक बहुत बड़ी कमी है कि यहाँ पे जो storage type मिलेगा वो आपको मिलेगा UFS 3.1 जबकि जो इसका आगे वाला variant है मतलब जो आता है 16GB, 256GB के साथ में वहाँ पे UFS 4 की storage मिलेगी तो अगर आप ऐसे compare करेंगे तो आपको बहुत ज़दा difference मिलेगा speed के अंदर तो यहाँ पे OnePlus ने एक चलाकी करी है क्योंकि ऐसा देखा नहीं गया है कि Lower Variant दूसरे storage टाइप के साथ में लाँच हो और Higher Variant दूसरे storage टाइप के साथ में लाँच किया जाए तो यह एक बहुत बड़ा major drawback है इस phone का अब गईस बात करें इस phone के camera आज की तो यहाँ पे कोई भी change नहीं है जो आपको OnePlus 11R में देखने को मिलता था same camera इसमें देखने को मिल रहा है same megapixel की मैं बात नहीं कर रहा हूँ megapixel तो same है ही यहाँ पे sensor भी same है अगर हम बात करें exact sensor की तो यह है 50 megapixel का Sony IMX 890 हाला कि OIS last generation में भी था और इसमें भी आपको OIS देखने को मिलता है तो यह काफी अच्छी बात है लेकिन cameras बिल्कुल similar है इसके लागर हम बात करें ultra wide की तो पिछली बार भी आपको 8 megapixel मिला था इस बार भी आपको 8 megapixel ही दिया गया है लेकिन यहाँ पे एक और कमी है ultra wide के अंदर last time 120 degree का जो आपको viewing angle देखने को मिलता था इस बार आपको 112 degree का wide angle आपको देखने को मिलेगा और last time की तरह micro camera आपको मिलेगा जो कि है 2 megapixel का तो यहाँ पे megapixel wise और quality wise कोई भी improvement नहीं है अभी हम video record कर रहे है OnePlus 12 R के rear camera से बताना की quality कैसी आ रही है जहां तक मुझे पता है कि last time जो camera यूज लिया था OnePlus 11 R में सेम भाई भाही camera यूज लिया गया तो quality भी लगबख similar ही देखने को मिलने वाली है बट थोड़ा सौटर में changes होंगे तो definitely आपको quality हो सकता better मिले या फिर हो सकता उससे वेकार मिले इसके लाव यहाँ पे कुछ samples आप देख सकते हैं और हर एक sample में अलग-अलग situation यहाँ पे मुझे देखने को मिली मतलब यहाँ पे जो focus है या फिर जो detail है वो एकदम similar नहीं आती हर एक click पे हर एक click पे आपको different type के result देखने को मिलेंगे even यहाँ पे देख सकते हैं कि same कपड़े मैंने पहने हुए है अब condition एकदम similar है लेकिन result हर एक click पे अलग-अलगा है किसी में आपको sharpness जादा है किसी में आप देख सकते हैं overexposed image हो गई है तो camera एकदम stable मुझे नहीं लगा camera को update की जरूरत है और मुझे लगता है कि यह definitely solve हो जाएगा कुछ update से इसके लाव अगर हम बात करें इस phone के front camera की तो यह आपको देखने को मिलेगा 16 megapixel का और यहाँ पे 16 megapixel के हिसाब से quality काफी बढ़िया है बाकी camera मुझे average लगा बहुत अच्छा camera इस phone का नहीं है और जिनके पास OnePlus 11R है उनको तो बिल्कुल भी update करने की ज़रूरत नहीं है कि वो phone बेच के यह phone ले अब गाइस बात करें इस phone की display की तो भाई display मुझे काफी अधा पसंद आ ही यहाँ पे आपको 120Hz का display देखने को मिलता है जो कि काफी sharp है और काफी bright भी है यहाँ पे अगर हम बात करें actual nits की तो यहाँ पे आपको 4500 nits की brightness देखने को मिल जाती है phone की display आपको curve टाइप की देखने को मिलेगी तो use करने में कोई भी problem नहीं आएगी और curve होने के वज़र से आपको in-hand feel काफी बढ़िया मिलता है तो display तो मुझे काफी बढ़िया लगा है यह smart phone का अब guys अगर हम बात करें इस phone के performance की तो यहाँ पे यूज करें गया है Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 और last generation की अगर हम बात करें तो वहाँ पे यूज करें गया था Qualcomm Snapdragon 8 Gen 1 performance की अगर हम बात कर लें भाई कितना कुछ difference हो तो लगबग से आपको 30% का difference देखनी को मिल जाएगा अगर आप compare करेंगे पिछले वाले generation से और भाई ऐसा ने कि एकदम 30% का बहुत ज़दा difference है यूज किसी-किसी condition में difference मिलेगा जैसे rendering वगरह में थोड़ा बहुत difference आपको देखनी को मिलेगा और boost performance में थोड़ा सा difference देखनी को मिलेगा मतलब high graphics वाले अगर आप काम करेंगे तो उस case में थोड़ा सा difference पर चलेगा बाकि snapdragon 8 Gen 1 भी काफी powerful था मैंने use किला था differently उसको तो मैंने इसका Antutu score चक किया और ये जो result हमारे सामने आया है ये काफी बढ़िया है 16,11,133,16,000,000 के आसपास है इसका Antutu score बाकि गाइस एक और बहुत बड़ी कमी है इस phone के अंदर आपको USB 2.0 का port देखने को मिलता है मतलब यार हम लोग Apple को किट्साइज कर रहे थे कि अपने जो number वाले smart phone के series है iPhone 15 के अंदर USB 2.0 वाला टाइप सी दिया है तो यहां पर USB 3.0 होना चाहिए था बाग लिगर हम बात करें इस phone के performance की कि gaming के अंदर कैसा perform करता है तो यहां पर BGMI हमने प्ले किया और लगबग यहां पर देख सकते हैं कि smooth पर 90 अप यह support करता है और support करें भी कियो ना क्योंकि यहां पर आपको Snapdragon 8 Gen 2 देखने को मिलता है इसके लाग अगर आप खेलेंगे HD पे HDR पे Medium पे तो सारी setting पे यह यहां पर जितनी भी आपको graphic setting मिलती है सब कुछ enable है हर एक setting पे आप play कर पाएंगे even Ultra HD भी इस phone के अंदर चलता है आप खेलते हैं तो कोई दिक्कत नहीं भाई एक दम मक्षन चलता है तो gaming performance इस phone के काफी बढ़िया लगी मुझे बागली बाहिए इस phone के अंदर आपको देखने को मिलती है पचपंच 7 अमेच की बैटरी मतलब 5500 अमेच और इसको चार्ज करने के लिए यहाँ पर जो time लगता है यह company claim करती है कि 1% से 100% अगर आप करेंगे तो लगबख से आपको 26 minute लगेंगे लेकिन यहाँ पर 0 से 100 मैंने किया है तो लगबख से 28 minute का time लगा है और guys यहाँ पर company ऐसा claim करती है कि अगर आप game खेलते वक्त इस phone को charging में लगाएंगे तो 50% charge होने के लिए लगबख से 1 गंटर लगेगा इसको तो हम test नहीं कर पाए बाकि भाई यहाँ पर liquid VC cooling का option देखने को मिल जाता है जो कि आजकल हर एक phone में देखने को मिलता है तो इसमें कोई नई बात नहीं है बाकि अगर आप पूछेंगे कि IP rating कौन सी है तो यह है भाई IP64 और 4 का मतलब होता है कि splash proof अगर आप पानी में थोड़ा बहुत ऐसे चीटे विटे पड़ जाएंगी तो खराब नहीं होगा अगर आप OnePlus के customer है OnePlus का phone यूज करते हैं तो अगर आपके पास OnePlus 11R है तो update करने की कोई भी जरूरत नहीं है आप upgrade मत करना बाकि अगर आप नए user हैं जा रहे हैं OnePlus 12R की तरफ तो देखो यार इस phone का camera अभी बहुत अच्छा नहीं है जितना भी हमने use किया है नंबर एक कमी ये लगी और दूसरी चीज जो इसका base variant है वहाँ पे आपको UFS 3.1 की storage देखने को मिलती है तो इस बात का भी ध्यान रखना हाला कि speed काफी बढ़िया है ऐस सच बहुत दिक्कत नहीं आई है लेकिन OnePlus को ये partiality नहीं करनी चाहिए थी ये था मेरा review OnePlus 12 R के लिए I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक कर दो और इस phone का comparison अगर आप किसी phone के साथ में देखना चाते है जिसे कि यहाँ पे IQ 12 है या फिर Realme का Realme 12 भी आ चुका है तो बताना बाकि अगर आप चैनल पे नए है तो यार सब्सक्राइब बटन दबा दो मिलते हैं आप से अगले वीडियो में तब तक के लिए गुडबाई